जगड़ा उना सुबावग था क्योंके दोनों वलवान थे और जवान थे दोनों की वा अवस्ता थी तो रावड का पुत्र और वाली का बेटा राम जी का परमभक्त अंगद दोनों के दोनों रास्ते में भेड़ गए ते अंगद काउं लात उठाई गई पद पड़के उभू में ववयाई और अंगद ने एक लात मारी के मौंके वर नीचे गिरा सुनाक पूट गई नकले उगिरा नीचे नकी गिरी निश्र निकर दे के भटवारी जहें ते चले न सका ही पुकारी जैसे जमीन पर पटगा तो राक्चस समुभारी योदा जेकर वो तो इतवित सिगरे भाजेगा एक नहीं रुको शगरे राक्चस भागे डर के मारे और पुकारने लगे रावड को कोई तो रावड के दरवार में पहुंचा एक एक सन मरमन कहीं समझतास बदच्चुप करे रही एक दूसरे की असली बात कोई नहीं बता दे रावड के पुत्र का वद समझे कर वो तो चुप चाप हुई रावड को भी नहीं जाके बता दे कि तुमारा बेटा मारा गया रावड कहीं कहीं से सूचना मिल गई पुत्र की इम्रत्तु को सुनकर और राक्चसों को भै से देखता हुआ भागता हुआ देकर नगर भर मे कोला हल मचा है ऐसा सुनकर अरे जिसने लंका जलाई रावड ने का क्या वही बंदर आ गया क्या भिद्वारा से एक बार हनुमान ऐसा पसाद दे गए अब तो कोई बंदर का नाम आवे तो हनुमान जी ही उसकी निगाव में आ जाए तो वह पूछन लगा क्या वही बंदर आ गया क्या जो लंका जला के गया अब धोका करहीं करता रा अतिसभीत सब करहीं विचाना जब अतियंत भैवीत थे अब सोच रहे थे कर पता नहीं बेदाता आख क्या करने वाला है क्या करेगा वे बिना पूछे अंगत जा रहे थे तो उसकरी राक्षसियां डर रही थे पूछ वाले तो अंगत थे ही अनुमान जी जैसी पूछ उनके पास होई है सो रावड का घर का रास्ता अंगत को पूछना थोड़ी पड़ा दर्वा जेते राक्षसियां आई और आगें दे सुनो सुनो जा गली को जो अंतिम छो रहे बाते डेड़े हाथ पे मुड़ जाई हो डेड़ो हाथ जानो बायो हाथ मनते नाक उठाए के सीधे चली हो एक पीपरा को पेड मे लेगो बाते आदो कोस नेक आगें चली हो और महीं एक संकर की पिंडी दीख रही होगी बाके सामने एक बड़ो सो सोने को वरंड़ा बनो होगो और बाके उपर एक द्वजा लगी होगी समझ लेना बाके उपर लगी होगी दशानन भवन वो ही समझ लेना का रावड का मकान वही है और अंगत किसी को पूछ नहीं रहे और डरके मारे सिगरे रास्ता अपने आप ही बतावत जाए रहे